मंत्र कैसे काम करते हैं, मंत्र का हमारी लाइफ में इम्पैक्ट कैसे पड़ता है?
देखिए, मंत्र इतने पावरफुल हैं कि अगर आप सुबह मंत्र करते हैं तो तीन चार दिन में ही आपको फायदा शुरू हो जाता है। लेकिन मंत्रों का जाप मेरे हिसाब से हॉरोस्कोप में जो आपकी कुंडली बनी है, जो आपके ग्रह बैठे हैं, उनके हिसाब से करना चाहिए और भगवान की पूजा रोज करनी चाहिए। ग्रहों का देखिए, कभी किसी की दशा चलेगी, कभी किसी की दशा। मान लीजिए राहु की दशा है तो आपको राहु देव के मंत्र का जाप करना चाहिए। उनका मंत्र है ओम भ्रांग भ्रीं भ्रौं सः राहवे नमः। अर्धकायं महावीर्यं चंद्रादित्याविमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम तम राहुं प्रणमाम्यहम। नाकध्वजाय विद्महे पद्महस्ताय धीमहि तन्नो राहु प्रचोदयात्। राजाधिराज राहुदेव की जय। जब आप राहु देव के मंत्रों का जाप करते हैं, एक तो ये मंत्र सूर्यास्त के बाद करने चाहिए, सनसेट के बाद में, क्योंकि अगर आप सुबह करेंगे तो राहु सोचता है कि आप सूर्य भगवान की पूजा कर रहे हैं। अच्छा, सूर्य और राहु में बनती नहीं है, ये दोनों एक दूसरे के पक्के दुश्मन है। जैसा मंत्र में लिखा है कि अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्या विमर्दनम, मतलब चंद्रमा और सूर्य के बिल्कुल खिलाफ है, तो उसका थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा।
तो राहु की जैसे आप बात कर रहे हो, राहु की दशा में ये मंत्र यूज करना है, इससे अगर मेरा राहु खराब होगा तो वो बेटर हो जाएगा।
राहु अगर खराब है तो उसकी जो नेगेटिविटी, मैलेफिक इफेक्ट है आपके ऊपर, जैसे आपका सारे काम को बंद कर देना, हर काम में रुकावट, धोखा, पैसा फंसना, दिमाग खराब करना, पागल बनाता है। राहु आपके दिमाग को बिल्कुल ग्रसित कर लेता है, जिससे कि आपका दिमाग चलेगा ही नहीं, आप डरेंगे। आप कहीं भी कोई लोग बैठे होंगे तो आप अपने घर में एक रूम में जाके छुप जाएंगे, क्योंकि जब राहु की दशा चलती है तो black magic, कर्स, वूडू, इन सब चीजों का भी असर करता है। तो जब आप राहु देव को खुश कर लेते हैं, राहु ही ऐसा प्लेनेट है जो कि आपको जमीन से उठा के अरबपति बनाता है और तुरंत, उसमें ज्यादा समय नहीं लगता है।
अगर आप अपने घर का वास्तु करना चाहते हैं या न्यूमरोलॉजी से जानना चाहते हैं अपने बारे में, कैसा रहेगा आपका आने वाला साल, कैसा रहेगा आपका करंट ईयर, तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।